जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं छप्पन पुलिसकर्मी, पूर्व बाहुबली विधायक विजय मिश्रा, तीन बदमाश और एक युवक। इन सभी का आज सारा काला चट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इन सभी की करतूतें। पहली खबर में बात लापरवाह पुलिसकर्मियों की, जहां यूपी के Agra में छप्पन पुलिसकर्मियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की गई। यहां अनुशासनहीनता और लापरवाही के आरोप में छप्पन पुलिस वालों को सस्पेंड कर दिया गया है। आरोप है कि इनमें से कई पुलिसकर्मी ने पासपोर्ट verification के लिए रिश्वत मांगी थी। इसी के साथ अन्य कामों में भी लापरवाही बरती गई। मामले की शिकायतें मिली तो जांच कराई गई। इसके बाद ये एक्शन हुआ है। कमिश्नरेट के शहरी जोन में छह दरोगा, चार हेड कांस्टेबल, चार मुंशी और सोलह सिपाहियों पर यह कार्रवाई की गई है। पश्चिमी जोन में चार दरोगा रामजस यादव, प्रताप सिंह, सत्येंद्र त्रिपाठी, प्रशिक्षु दरोगा करण सिंह के अलावा चार हेड कांस्टेबल, एक कंप्यूटर ऑपरेटर, एक उर्दू अनुवादक और तेरह सिपाहियों को एक आदेश में सस्पेंड कर दिया गया। इसी तरह पश्चिमी जोन में एक प्रशिक्षु दरोगा नीलामी चौधरी और हेड कांस्टेबल को सस्पेंड किया गया है। वहीं निलंबित पुलिसकर्मियों में बारह दरोगा और छह मुंशी शामिल हैं। Agra कमिश्नरेट बनने के बाद उन्नीस महीने में सबसे बड़ी डिपार्टमेंटल कार्रवाई की गई है। निलंबित पुलिस वाले पासपोर्ट सत्यापन में सबसे ज्यादा वसूली के मामले में आरोपी है। पासपोर्ट वसूली में चार दरोगा और बारह सिपाही आरोपी हैं। पासपोर्ट आवेदकों से फीडबैक सेल में इक्कीस लोगों ने शिकायत दर्ज कराई थी, जिसके बाद उनके पासपोर्ट verification की रिपोर्ट मांगने वाले थाना न्यू Agra में तैनात दरोगा विनोद कुमार, हरी पर्वत में तैनात दरोगा जितेंद्र प्रसाद सिंह, शाहगंज में तैनात प्रशिक्षु दरोगा प्रखर और कमला नगर में तैनात दरोगा प्रशांत कुमार को निलंबित कर दिया गया। बताया जा रहा है कि पुलिस कमिश्नरेट शहर के नौ थाना क्षेत्र में तैनात दरोगा, मुंशी और सिपाहियों की शिकायतें लगातार पहुंच रही थी। सूत्रों का कहना है कि पुलिस कमिश्नर ने फीडबैक सेल से इनकी जांच कराई। फीडबैक सेल की जांच में तीस पुलिसकर्मियों की हकीकत की कलाई खुल गई। वहीं इस मामले में खतरनाक बात यह है कि साइबर Crime थाने में तैनात मुंशियों के साथ साथ पांच पुलिसकर्मियों की साइबर अपराधियों से मिली भगत पाई गई। फीडबैक में यह भी खुलासा हुआ कि साइबर सेल में पीड़ित का मुंशी और सिपाही उत्पीड़न करते थे। पीड़ित का उत्पीड़न करने के मामले में आरोपी मुख्य आरक्षी अविनाश शेर सिंह, सनी कुमार, करमवीर और सिपाही धर्मेंद्र को निलंबित किया गया है।
अगली खबर में बात पूर्व बाहुबली विधायक विजय मिश्रा की। भदोही के ज्ञानपुर विधानसभा के बाहुबली पूर्व विधायक विजय मिश्रा को 15 साल पुराने एक मामले में सजा सुनाई गई है। उन्हें एक महीने की जेल और 200 रुपए का अर्थदंड की सजा सुनाई गई है। वैसे विजय मिश्रा पर कई सारे मामले चल रहे हैं और वो फिलहाल Agra सेंट्रल जेल में बंद है। बाहुबली पूर्व विधायक को यह सजा 2009 के लोकसभा चुनाव के दौरान उनके खिलाफ दर्ज एक मुकदमे में सुनाई गई है। मिली जानकारी के अनुसार भदोही के MP-MLA court ने ज्ञानपुर के पूर्व विधायक विजय मिश्रा को एक महीने साधारण कारावास की सजा सुनाई है। इसके साथ ही दो सौ रुपए का जुर्माना भी लगाया है। अर्थदंड नहीं देने पर पांच दिन की अतिरिक्त सजा का आदेश भी दिया है। MP-MLA court में अपर सिविल जज साधना गिरी ने आचार संहिता उल्लंघन मामले में दोषी पाते हुए सजा सुनाई। 2009 में चुनाव में पूर्व विधायक पर आचार संहिता उल्लंघन मामले में ऊंच थाने में मुकदमा दर्ज हुआ था। उस समय पूर्व विधायक के वाहन से प्रचार सामग्री प्राप्त हुई थी। वहीं अपर सत्र न्यायाधीश MP-MLA court सुबोध सिंह की अदालत में गैंगस्टर के मामले में पूर्व विधायक विजय मिश्रा के साथ साथ उसका बेटा विष्णु मिश्रा और भतीजे डी ब्लॉक प्रमुख मनीष मिश्रा की पेशी हुई थी। इस मामले में कोर्ट ने सुनवाई के लिए अगली तिथि तय की है। आपको बता दें कि विजय मिश्रा एक बाहुबली नेता के तौर पर जाने जाते हैं। जेल के अंदर रहने पर भी उनका रुतबा कायम है। हालांकि वर्तमान राज्य सरकार ने उनके साम्राज्य को हिलाकर रख दिया है। उनके खिलाफ कई मामले दर्ज हैं। उन पर दुष्कर्म, हत्या, संपत्ति हड़पने के साथ साथ कई अन्य आपराधिक मामले दर्ज हैं। मार्च में विजय मिश्रा पर गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई के दौरान उनकी दिल्ली और प्रयागराज की 113 करोड़ की संपत्ति को कुर्क किया गया था। उन पर अपने गैंग के माध्यम से आपराधिक कृत्यों से अर्जित धन से अपने परिवार के नाम संपत्तियां खरीदने का आरोप भी है। इसी को लेकर कार्रवाई की गई। अगली खबर में बात पुलिस के Encounter की, जहां Noida में एक बार फिर पुलिस और बदमाशों के बीच गोलियां चली, जिसमें पुलिस की गोली लगने से दो बदमाश घायल हो गए, जबकि भाग रहे एक बदमाश का पीछा कर पुलिस ने उसे पकड़ लिया। घायल बदमाशों को इलाज के लिए हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। पुलिस का दावा है कि पकड़े गए बदमाश मोबाइल और चैन स्नैचिंग में शतक लगा चुके हैं। इनके कब्जे से एक लाख रुपए की नकदी भी बरामद की गई है। आरोपियों ने पैसा लूटे गए मोबाइल और चैन को बेचने के बाद एकत्र किया है। गुरुवार को थाना उनतालीस पुलिस द्वारा सेक्टर छियानवे तिराहे पर चेकिंग के दौरान एक मोटरसाइकिल पर सवार तीन व्यक्तियों को आता देख रुकने का इशारा किया गया, जिस पर मोटरसाइकिल सवार व्यक्ति बिना रुके तेजी से सर्विस रोड पर हाजीपुर अंडरपास की तरफ भागने लगे। पुलिस टीम द्वारा कंट्रोल रूम को सूचित करते हुए बदमाशों का पीछा किया गया। पुलिस ने पीछा कर आरोपियों की घेराबंदी कर उन्हें रोक लिया। इसके बाद बदमाशों ने अपने को घिरा देखा सिक्का मॉल के सामने सर्विस रोड पर पुलिस टीम पर जान से मारने की नीयत से फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस की जवाबी फायरिंग में दो बदमाश के पैर में गोली लगने से वो घायल हो गए, जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया, जबकि तीसरे बदमाश को कॉम्बिंग के द्वारा पकड़ा गया है। घायल बदमाशों की पहचान अरुण पुत्र गुड्डू उर्फ विदेश निवासी टप्पल जिला हाथरस और गौरव पुत्र बृजपाल निवासी मित नगर दिल्ली के रूप में हुई है। तीसरे आरोपी की पहचान विकास के रूप में हुई है। बदमाशों के पास से एक लाख रुपए नगद, घटना में प्रयुक्त मोटरसाइकिल, दो देसी तमंचे, कारतूस आदि बरामद किए गए हैं। पूछताछ करने पर पुलिस को पता चला कि आरोपियों के खिलाफ Noida, गाजियाबाद, दिल्ली के साथ कई जगहों पर मामले दर्ज हैं। तीनों ने लूट की सैकड़ों वारदातों को अंजाम दिया है। इन बदमाशों ने 8 जून को सेक्टर 104 के पास मॉर्निंग वॉक पर निकले अंकुर टकरीवाल नाम व्यक्ति से सोने की चेन लूटी थी। इसके अलावा इन बदमाशों ने 5 मई को थाना सेक्टर उनतालीस क्षेत्र के सदरपुर कॉलोनी के पास होमी दीप कुमार का मोबाइल फोन भी लूटा था। लूटे गए मोबाइल फोन और सोने की चेन आदि बेचकर इन बदमाशों ने एक लाख रुपए के पैसे एकत्र किए थे। आखिरी खबर उत्तर प्रदेश के Mirzapur से है, जहां समीर नाम का Muslim दबंग हाथ में तमंचा लेकर एक Hindu परिवार के घर में घुस गया। उसने Hindu परिवार की 14 साल की नाबालिग लड़की के सिर पर तमंचा रख दिया और Allahu Akbar के साथ ही अस्सलाम वालेकुम बोलने का दबाव डालने लगा। आपको बता दें कि ये मामला Mirzapur जिले के विंध्याचल कस्बे का है, जहां दबंग समीर Hindu लड़की को पिछले दो साल से डरा धमकाकर परेशान कर रहा था। आरोपी समीर पीड़ित के घर में कई दफा घुस चुका था। लड़की और उसके भाई को मारने पीटने की धमकी देकर उसके ब्लैकमेल किया करता था। समीर घर पीड़ित Hindu परिवार के पास ही है। लड़की के परिजनों ने जब इसकी शिकायत समीर के परिजनों से की तो उल्टा दबंग परिवार उनके ही ऊपर दबाव बनाने लगा और मारपीट करने की कोशिश करने लगा। हद तो तब पार हो गई जब समीर तमंचा लेकर उनके घर में ही घुस गया और बेटी को Allahu Akbar कहने के लिए दबाव डालने लगा। यही नहीं, वो नाबालिग लड़की के पीछे दो साल से पड़ा है और उसे परेशान भी करता रहता है। Hindu परिवार ने आरोप लगाया कि समीर दबंग और प्रभावशाली Muslim परिवार का लड़का है, उसका परिवार भी उसकी कोई सुनवाई नहीं कराता। अब पीड़ित परिवार ने पुलिस की शरण ली है और न्याय की मांग की है। वहीं इस मामले में परिजनों की शिकायत पर पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है और कुछ लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया है। वहीं Mirzapur के एसपी अभिनंदन ने बताया कि पीड़ित लड़की और समीर एक दूसरे से बात करते थे। इसके बाद लड़का उसके ऊपर दबाव बनाने लगा। फिलहाल मामले में एफआईआर दर्ज कर ली गई है और आरोपियों की धरपकड़ के लिए टीमों का गठन किया गया है। कुछ लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। जल्द ही पूरे मामले का खुलासा कर दिया जाएगा। आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में छप्पन पुलिसकर्मी, पूर्व बाहुबली विधायक विजय मिश्रा, तीन बदमाश और एक युवक फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खोलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.